How to fix
OnePlus Nord N two hundred five G.
fingerprint not recognized problem. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कैसे आप जो है अपने वन प्लस के डिवाइस में fingerprint not recognized problem solve कैसे कर सकते हैं। तो दोस्तों, यहाँ पे क्या होता है, जब हम अपने फिंगरप्रिंट से मोबाइल को अनलॉक करने की कोशिश करते हैं तो दोस्तों आपका फ़ोन ये बताते हैं कि फिंगरप्रिंट not recognized, यानी कि आपके जो फिंगर है उसको रिकॉग्नाइज नहीं कर पा रहा है, ठीक है। तो इसको कैसे फिक्स कर सकते हैं? इसको फिक्स करने के लिए दोस्तों मैं आपको कुछ सॉल्यूशंस बताऊंगा जिसको आपको फॉलो करना है और उसके बाद आपका प्रॉब्लम डेफिनेटली फिक्स हो जाएगा, ठीक है। वीडियो के साथ अंत तक बने रहिए। साथ ही साथ अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, मेक श्योर आप चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को क्लिक करें ताकि आपको लेटेस्ट अपडेट मिले। अगर आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो दोस्तों वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा। किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पे फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों अगर फिंगरप्रिंट रिकॉग्नाइज नहीं होते तो सबसे पहले तो मोबाइल को रिस्टार्ट करें और रिट्राई करें। अगर इस बार भी नहीं हो रहा है, ठीक है, रिकॉग्नाइज नहीं हो रहा है, तो दोस्तों मोबाइल को अपने पासवर्ड से ओपन करें। उसके बाद आपको जाना है सेटिंग पर, स्क्रॉल डाउन कीजिए, सिक्योरिटी एंड लॉक स्क्रीन पे जाइए। उसके बाद फिंगरप्रिंट को रिमूव कर दीजिए, मोबाइल पासवर्ड भरिए और फिंगरप्रिंट को यहाँ पे क्लिक करके रिमूव कीजिए, ठीक है। तो येस रिमूव पे क्लिक करके फिंगरप्रिंट को रिमूव करना होगा। उसके बाद री एड कीजिए अपने फिंगरप्रिंट को। तो दोस्तों फिंगरप्रिंट री एड करने के बाद दोबारा से मोबाइल को रिस्टार्ट करके रीचेक करके देखिए। अगर इस बार Problem Solved हो जाता है तो ठीक है, अगर इस बार भी प्रॉब्लम आ रहा है तो मोबाइल स्टोरेज को फ्री अप कीजिए, ठीक है। मोबाइल स्टोरेज को फ्री अप कीजिए और साथ ही साथ मोबाइल पे अगर कोई भी बैड एप्लीकेशन से जो कि अननोन वेबसाइट से इंस्टॉल किया बैड एप्लीकेशन से तो उनको रिमूव करें, या फिर अनवांटेड एप्लीकेशन से तो उनको रिमूव करें और थोड़ा सा अपना स्पेस को क्लीन अप करें। उसके बाद मोबाइल को सेफ मोड पे रिबूट कीजिए, ठीक है। तो पावर बटन को प्रेस एंड होल्ड कीजिए, पावर ऑफ के जो बटन स्विच दिखाई दे रहा है दो सेकेंड क्लिक करके रखना है, ओके कर देना है। सेफ मोड पे मोबाइल रिमूव हो जाएगा। फिलहाल मैंने ओके नहीं किया है, आपको ओके करना है, ठीक है। मोबाइल रिबूट हो जाएगा।
तो इसके बाद मोबाइल पासवर्ड से अपना फ़ोन को अनलॉक करें। नेक्स्ट में आपको दोबारा से फ़ोन को लॉक करके फिंगरप्रिंट भर के देखना है, चेक करें, Problem Solved हो जाते हैं तो ठीक है। अगर इस बार में Problem Solved नहीं हो रहा है तो दोस्तों दोबारा से जाइए सेटिंग पर और दोबारा से अपने फिंगरप्रिंट को रिमूव कीजिए। यहाँ से रिमूव करने के बाद दोस्तों जाइए नीचे में सिस्टम पर क्लिक कीजिए और आपको क्या करना है, सॉफ्टवेयर अपडेट कर देना है। सॉफ्टवेयर अपडेट करने के बाद दोस्तों आप दोबारा से फिंगरप्रिंट री एड कीजिए मोबाइल पे और चेक करके देखिए, इससे आपका Problem Solved हो जाएगा। ठीक है, बाय एनी चांस अगर सॉल्व नहीं होते तो सिस्टम पर जाके बैकअप एंड रीसेट का ऑप्शन फॉलो कीजिए। मोबाइल को फैक्ट्री डेटा रीसेट कर दीजिए, इससे सारे डेटा क्लियर हो जाएगा और आपका Problem Solved हो जाएगा। अगर इंपॉर्टेंट फाइल्स वगैरह है बैकअप कर लीजिए, बैकअप करने के बाद डेटा क्लियर कीजिए, ठीक है, वरना सारा डेटा आपका रिमूव हो जाएगा। तो ये सॉल्यूशन आप यहाँ पे फॉलो कर सकते हैं अगर फिंगरप्रिंट रिकॉग्नाइज नहीं हो पाते तो। और दोस्तों जब भी आप फिंगरप्रिंट से मोबाइल को अनलॉक करने की कोशिश करते हैं तब आपका फिंगरप्रिंट, आपका जो फिंगर है वेट नहीं होना चाहिए, आपकी स्क्रीन क्लीन होना चाहिए, तब अच्छे से रिकॉग्नाइज़ करेगा। ठीक है, जब पसीना वगैरह लग जाते हैं तब दोस्तों अच्छे से रिकॉग्नाइज़ नहीं हो पाते, तो स्क्रीन भी आपका साफ़ होना चाहिए, आपका फिंगर भी साफ़ होना चाहिए। ठीक है, तभी फिंगरप्रिंट रिकॉग्नाइज होगा, फ़ोन अनलॉक होगा, Problem Solved होगा। आज के लिए बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.